हाय बच्चों, मैं हूं हेमंत शर्मा, आपका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker पे बच्चों। तो बच्चों देखेंगे आज की इस वीडियो में, ठीक है बच्चों, आज की इस वीडियो में देखेंगे हम आपके लिए क्या लेके आए हैं। आज की इस वीडियो में बच्चों Bsc पार्ट 2nd year का, ठीक है ना, इसका Bsc पार्ट 2nd year का बच्चों हम आपके लिए पेपर लेके आए हैं, जो कि Physics का फर्स्ट पेपर है। Physics के फर्स्ट पेपर में बच्चों हम आपके लिए बता दें, इस बार हम आपको सेकेंड यूनिट करवाने वाले हैं, ठीक है, सेकेंड यूनिट करवाने वाले हैं बच्चों, ठीक है। सेकेंड यूनिट जो है हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि इसमें हम यूनिट अलग अलग करवाने वाले हैं, जो बड़ी यूनिट है उसको हम अलग करवाने वाले हैं, तो इसमें फर्स्ट और सेकंड यूनिट जो है हम अलग अलग करवाने वाले हैं, ठीक है। तो फर्स्ट यूनिट जो है वो हमने भाग वीडियो भाग फर्स्ट में डाल दी है, और सेकंड यूनिट जो है वो हम वीडियो पार्ट टू में डाल रहे हैं, ठीक है, वीडियो पार्ट टू में डाल रहे हैं सेकंड यूनिट, ठीक है। तो इसमें आप देखते रहिएगा, वेरी Important Question है, ठीक है, लास्ट तक देखिएगा पूरी वीडियो को, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है और वेरी वेरी Important Question लाए हैं और सारे के सारे Objective Question है, ठीक है। तो इसको जरूर पढ़ के जाएगा, जरूर समझ के जाएगा। और इसकी पीडीएफ जो है बच्चों वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, पीडीएफ को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं बच्चों तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, जो कि हमारे आने वाली वीडियोस एंड नोटिफिकेशन जो है वो आप तक सबसे पहले पहुंचे बच्चों, ठीक है। तो देखेंगे बच्चों, क्वेश्चंस की तरफ बढ़ने से पहले जल्दी से आप जल्दी से क्लास को शेयर करेंगे, जल्दी से शेयर करेंगे क्लास को और लाइक करते रहेंगे, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलेंगे दोस्तों, ठीक है। तो बच्चों देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पर क्या रहने वाला है, दिया है, पहला क्वेश्चन हमारा दिया है, एन लिस्ट विवर्तन में मुख्य उच्चिष्ट की तीव्रता एकल लिस्ट की तुलना में होती है, तो कैसी होती है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो बच्चों देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो हमारा क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर द रहेगा, एन स्क्वायर गुणी, एन स्क्वायर गुणी ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम एवं तृतीय अर्धावर्ती दोनों के मध्य कालांतर होता है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों? इसमें राइट आंसर बच्चों कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे, सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे इसमें कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, जीरो जीरो इसका राइट आंसर रहेगा, शून्य इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा तरंग का विवर्तन सर्वाधिक स्पष्ट होगा, सर्वाधिक स्पष्ट होगा, तो इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर कौन सा रहेगा बच्चों जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर चार रहेगा, ठीक है। रेडियो तरंगे इसका राइट आंसर रहेगा, रेडियो तरंगे इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, सोडियम प्रकाश की दो पीली रेखाओं की तरंग दैर्ध्य पाँच सौ नवासी पॉइंट जीरो एनम है एनम तथा पाँच सौ नवासी पॉइंट सिक्स एनम है। इन रेखाओं को प्रथम कोटि में विभेदित करने के लिए ग्रेटिंग की विभेदन क्षमता होगी, तो ग्रेटिंग की विभेदन क्षमता कितनी होगी जल्दी से राइट आंसर बताएंगे सभी बच्चे, सभी बच्चे राइट आंसर बताएंगे। राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर ब, ठीक है, ऑप्शन नंबर ब इसका राइट रहेगा। Ninety 982 यानी कि नौ सौ बयासी, ये हमारा राइट आंसर रहेगा नौ सौ बयासी, ठीक है। ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, दो पॉइंट फाइव चार यानी कि दो point two point five four centimetre व्यास वाले अभिदृश्य के दूरदर्शी की तरंग दैर्ध्य छह हजार एंगस्ट्रॉम के प्रकाश में विभेदन सीमा होती है। तो इसमें जल्दी से बताएंगे छह हजार एंगस्ट्रॉम के प्रकाश में विभेदन सीमा सीमा होती कितनी होती है। राइट आंसर इसका क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, जल्दी से राइट जवाब देंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा भाई क्या होगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा दो पॉइंट अठासी into ten to power minus five radian, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, zero point zero zero one millimetre की दूरी के अंतर पर रखी दो पास की वस्तुओं को तरंग दैर्ध्य चार हजार एंगस्ट्रॉम के प्रकाश में प्रकाशित करके ठीक विभेदन हेतु आवश्यक सूक्ष्मदर्शी का आंकिक द्वारक होना चाहिए। तो जल्दी से राइट आंसर बताएंगे इसमें कौन सा रहेगा, इसमें राइट आंसर बच्चों कौन सा रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। जीरो पॉइंट फोर नाइन ये हमारा राइट आंसर रहेगा, जीरो पॉइंट फोर नाइन हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जोन प्लेट कार्य करती है, जोन प्लेट कार्य करती है, तो जल्दी से बताएंगे किस पर कार्य करती है, किसकी तरह कार्य करती है। राइट आंसर कौन सा होगा इसका, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा होगा, ठीक है। उत्तल लेंस की तरह कार्य करती है, किसकी तरह, उत्तल लेंस की तरह कार्य करती है, राइट आंसर होगा इसका। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिज्म की विभेदन क्षमता होती है, प्रिज्म की, प्रिज्म की विभेदन क्षमता होती है कितनी होती है, राइट आंसर बताएंगे, जल्दी से बताएंगे कौन सा ऑप्शन रहेगा, राइट आंसर कौन सा रहेगा, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, तो ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। आधार की लंबाई के समानुपाती, आधार की लंबाई के समानुपाती होती है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक ग्रेटिंग पर पंद्रह हजार रेखाएं प्रति इंच हैं, ग्रेटिंग का अंतराल होगा। तो ग्रेटिंग का अंतराल कितना होगा, जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, जल्दी से राइट आंसर बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वही क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ one point six nine three into ten to power minus four centimetre, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जोन प्लेट की फोकस दूरी होती है, जोन प्लेट की फोकस दूरी कितनी होती है, जबकि दिया है Y N equal to pi N square, ठीक है। तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या होगा, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। क्या होगा, ऑप्शन नंबर सात होगा Y square N square upon N lambda, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, पांच हजार एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य वाले प्रकाश के लिए एकल स्लिट एकल स्लिट विवर्तन के कारण प्रथम विवर्तन निम्निष्ठ थीटा बराबर थर्टी डिग्री पर प्राप्त होता है। स्लिट का चौड़ाई है, यानी कि स्लिट की चौड़ाई है, तो स्लिट की चौड़ाई कितनी है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर कौन सा होगा इसका, तो इसका राइट आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर होगा one point zero into ten to power minus four centimetre, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बा इसका राइट आंसर होगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से असत्य कथन है, निम्न में से असत्य कथन है, तो राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है? राइट आंसर इसका क्या रहने वाला है? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है बच्चों वो क्या रहने वाला है? ऑप्शन नंबर द, ठीक है। ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहने वाला है। विवर्तन फ्रिंजों के निम्निष्ठ पूर्णतया अदीप्त होते हैं, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एकल लिस्ट में एकल स्लिट में श्वेत प्रकाश का फाउन फ्राउनहोफर विवर्तन देखने के लिए स्लिट चौड़ाई होनी चाहिए, स्लिट की चौड़ाई होनी चाहिए तो कितनी होनी चाहिए? राइट आंसर जल्दी से बताएंगे, सभी बच्चे जवाब देंगे। राइट आंसर इसका कौन सा रहने वाला है? तो देखेंगे इसकी जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बारह रहेगा ten to power minus four centimetre, ten to power minus four centimetre इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एकल स्लिट विवर्तन के केंद्रीय उच्चिष्ट की कुल कोणीय चौड़ाई होती है, तो कितनी होती है? राइट आंसर बताएंगे जल्दी से बच्चों, जल्दी से बच्चों राइट आंसर बताएंगे क्या रहने वाला है इसका। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा भाई क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर द इसका राइट आंसर रहेगा। Two sine two sine minus one upon two sine minus one bracket में लैम्डा अपॉन ई, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों, जल्दी से वीडियो को लाइक करते रहिएगा, शेयर करते रहिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों। वेरी Important Question लाए आपके लिए इस वीडियो में, ठीक है, वेरी वेरी Important Question है बेटा आपके लिए इस वीडियो में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो जल्दी से कृपया करके लास्ट तक पूरी वीडियो को देखिएगा। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, द्विस्लिट विवर्तन में उच्चिष्ट का प्रतिबंध है, तो इसमें राइट आंसर कौन सा होगा? इसमें राइट आंसर कौन सा होगा बच्चों? तो इसमें राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर बा होगा, ठीक है। E plus D E plus D sine theta equal to N lambda, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जोन प्लेट की मुख्य फोकस दूरी कम होती है, जोन प्लेट की मुख्य फोकस दूरी कम होती है, तो जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा होगा इसमें। इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है भाई क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर द, ठीक है, लाल रंग के लिए, लाल रंग के लिए हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रिज्म की विभेदन क्षमता होती है, प्रिज्म की प्रिज्म की विभेदन क्षमता होती है, तो इसमें राइट आंसर क्या होगा? इसमें राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर होगा। टी ब्रैकेट में D mu D mu upon D lambda, ठीक है, D mu upon D lambda, ये हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रकाश किरण का किसी विघ्नकारी वस्तु के किनारे से मुड़ना कहा जाता है, क्या कहा जाता है? जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर बा विवर्तन, विवर्तन इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा विवर्तन इसका राइट आंसर रहेगा बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रकाश का विवर्तन दिखाई देने के लिए अवरोध का कारण, अवरोध का आकार होता है, ठीक है। तो प्रकाश का विवर्तन दिखाई देने के लिए अवरोध का आकार होता है, तो कैसा होता है जल्दी से बताएंगे राइट आंसर कौन सा रहेगा इसमें से। तो राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर द, प्रकाश तरंग दैर्ध्य की के तुलनात्मक, प्रकाश तरंग दैर्ध्य के तुलनात्मक ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, जोन पट्टिका प्रकाश किरणों को फोकस करने हेतु एक सरल उपकरण है। जल्दी से बताएंगे इसका क्या राइट आंसर रहने वाला है, इसका क्या राइट आंसर रहने वाला है, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, विवर्तन द्वारा, विवर्तन द्वारा इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्राउनहाफर विवर्तन प्राप्त करने के लिए आपतित तरंगाग्र होना चाहिए, आपतित तरंगाग्र होना चाहिए, इसके राइट आंसर कौन सा रहने वाला है, इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा, सॉरी ऑप्शन नंबर आ इसका राइट आंसर रहेगा, समतल, समतल इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, जल्दी से देखेंगे सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका। फ्राउनहाफर गर्ग विवर्तन के लिए आवश्यक प्रतिबंध है कि आवश्यक प्रतिबंध है कि क्या होना चाहिए, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर बच्चों क्या रहने वाला इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सा कि आपतित व विवर्तित दोनों तरंगाग्र समतल हों, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ऋजुकोर विवर्तन में लगातार उच्च क्रम के उच्चिष्ठों के बीच अंतराल, ठीक है, कैसा होता है, घटता है, बढ़ता है या कैसा रहता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो ऑप्शन नंबर बा इसका राइट रहेगा, घटता जाता है, ठीक है। क्या होता है, इनके उच्चिष्टों के बीच का अंतराल जो है वो कैसा होता जाता है, घटता जाता है, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फ्रेनल, फ्रेनल विवर्तन में संपूर्ण तरंगाग्र के कारण उसके सम्मुख किसी बिंदु पर परिणामी आयाम प्रथम अर्धावर्ती कटिबंध के कारण उत्पन्न आयाम का होता है, उत्पन्न आयाम का होता है, कैसा होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। तो सभी बच्चे देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा बच्चों, इसका जो राइट आंसर रहेगा वह क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आ, ठीक है, ठीक आधा। इसका क्या होता है, उत्पन्न आयाम का होता है, कितना होता है, ठीक आधा होता है, ठीक है, ये राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है, यदि किसी जोन प्लेट में विषम कटिबंध पारदर्शी तथा सम कटिबंध अपारदर्शी रखे जाएं तो यह कहलाती हैं, तो यह कहलाती है, तो क्या कहलाती है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बारह रहेगा, ठीक है, धन जोन प्लेट, धन जोन प्लेट ये कहलाती है और राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रेटिंग द्वारा प्राप्त स्पेक्ट्रमों की अधिकतम संख्या होती है, अधिकतम संख्या होती है तो कितनी होती है अधिकतम संख्या, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा हमारा ऑप्शन नंबर सा, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, E plus D, E plus D upon lambda, E plus D upon lambda, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, जोन पट्टिका में अर्ध आवर्त जोन का क्षेत्रफल होता है, जोन पट्टिका में अर्ध आवर्त जोन का क्षेत्रफल होता है, कितना होता है, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर इसका क्या रहेगा, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, जल्दी से बताएंगे।
तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, pi V by pi V lambda, pi V lambda ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है एक जोन प्लेट की फोकस दूरी होती है, एक जोन प्लेट की फोकस दूरी होती है कितनी होती है, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट रहने वाला है, R square N upon N into lambda, N into lambda, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है, R square N upon N into lambda ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों दिया है हमारा आपकी स्क्रीन पे, जोन पट्टिका के संबंध में असत्य कथन है, जोन पट्टिका के संबंध में असत्य कथन है, तो कौन सा राइट आंसर रहेगा इसमें से बच्चों? सभी बच्चे राइट जवाब देंगे, सभी बच्चे राइट जवाब देंगे, इसमें से राइट आंसर कौन सा रहेगा, तो देखेंगे राइट आंसर जो रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, उपयुक्त में से कोई नहीं, यानी कि इनमें से कोई सा नहीं होगा, हमारा राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, जोन प्लेट की मुख्य फोकस दूरी अधिक होती है, यानी कि जोन प्लेट की मुख्य फोकस दूरी अधिक होती है, तो राइट आंसर इसमें कौन सा रहने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर दा, ठीक है, बैंगनी रंग के लिए, बैंगनी रंग के लिए हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर दा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, द्वितीय अर्ध आवर्त जोन का क्षेत्रफल होता है, इसमें से कौन सा राइट आंसर रहेगा, इसमें से कौन सा राइट आंसर रहेगा, सभी बच्चे बताएंगे जल्दी से, जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे राइट आंसर इसमें से कौन सा रहने वाला है। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा हमारा राइट आंसर रहेगा, pi V lambda, pi V lambda ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। बच्चों क्लास को शेयर करते रहिएगा और क्लास को शेयर करते रहिएगा और वीडियो को लाइक करते रहिएगा, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें बच्चों। वेरी Important Question लाए हम आपके लिए, पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा पूरी वीडियो को, बड़ी मजेदार वीडियो रहने वाली है बच्चों। वेरी वेरी Important Question है इस वीडियो में, ठीक है। तो देखते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अर्ध आवर्त जोन की त्रिज्याएं अनुक्रमानुपाती होती हैं, तो जल्दी से बताएंगे किसके अनुक्रमानुपाती होती हैं, जल्दी से राइट आंसर इसका क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चों, तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर होगा वह क्या होगा, ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, मूल संख्या के वर्गमूल के, किसके, मूल संख्या के वर्गमूल के अनुक्रमानुपाती होती हैं, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। तो अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है आपकी स्क्रीन पे, ग्रेटिंग स्पेक्ट्रम में एन वे क्रम के मुख्य उच्चिष्ट की कोणीय अर्ध चौड़ाई होती है, जहां एन बराबर ग्रेटिंग में ग्रेटिंग में रेखाओं की संख्या तथा थीटा एन बराबर एन वे उच्चिष्ट के लिए विवर्तन कोण, ठीक है। तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा इसका, इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, तो इसका राइट आंसर जो देखेंगे वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, D theta N equal to one upon capital N N cot theta N, ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आर, ठीक है, ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समतल विवर्तन ग्रेटिंग पर चालीस हजार रेखाएं हैं, छह हजार एंगस्ट्रॉम के परास में द्वितीय क्रम एन बराबर टू के लिए विभेदन क्षमता होगी, कितनी होगी, जल्दी से बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा।
राइट आंसर इसका क्या रहेगा बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा अस्सी हजार, अस्सी हजार हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सा, ठीक है, ये हमारा राइट आंसर रहेगा। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पर दिया गया है, देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे क्या दिया है। अवतल ग्रेटिंग के अवरोपण, सॉरी अवतल ग्रेटिंग के आरोपण की विधियों में सर्वाधिक उपयोगी विधि है, तो सर्वाधिक उपयोगी विधि है कौन सी है? जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा? इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला बच्चों? जल्दी से बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सा इसका राइट आंसर रहेगा। इंगल की विधि, इंगल की ईगल की विधि ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ईगल की विधि हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक ग्रेटिंग पर पचास हजार रेखाएं प्रति सेंटीमीटर हैं, इसकी सहायता से माप की जा सकने वाली अधिकतम तरंग दैर्ध्य है, तो इसमें से राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से बताएंगे इसमें से राइट आंसर क्या आएगा। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर आएगा वो क्या आएगा? ऑप्शन नंबर द, ठीक है, 2000 एंगस्ट्रॉम इसका राइट आंसर आएगा, 2000 एंगस्ट्रॉम इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, एक 2540 रेखा प्रति इंच की समतल पारगमन ग्रेटिंग 5000 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य के प्रकाश से विवर्तन चित्र बनाती है, स्पेक्ट्रम की कोटि की अधिकतम संख्या होगी, स्पेक्ट्रम की कोटि की अधिकतम संख्या कितनी होगी? जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर क्या रहने वाला है इसका, जल्दी से इसका राइट आंसर बताएंगे क्या रहने वाला है बच्चों। तो इसका राइट आंसर देखेंगे जो क्या रहने वाला है, तो ऑप्शन नंबर बाईस इसका राइट आंसर रहेगा बीस, ठीक है, ट्वेंटी इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बीस, ठीक है, ऑप्शन नंबर वाई इसका राइट आंसर रहेगा बीस, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यदि ग्रेटिंग पर पांच हजार रेखाएं प्रति सेंटीमीटर हैं तब दिखाई देने वाले स्पेक्ट्रमों की संख्या होगी, कितनी होगी स्पेक्ट्रमों की संख्या? राइट आंसर इसका क्या होगा? तो इसका राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा? ऑप्शन नंबर सा होगा, ठीक है, दो, ऑप्शन नंबर सा यानी कि दो होंगी, स्पेक्ट्रमों की संख्या कितनी होगी? दो होगी, ऑप्शन नंबर सा हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है बच्चों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी वृक्ष से आता हुआ सूर्य का प्रकाश भूमि पर गोल धब्बे बनाता है जिसका कारण है, ठीक है, तो इसका कारण क्या है जल्दी से बताएंगे। राइट आंसर इसका क्या रहेगा? इसका राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों? जल्दी से सभी बच्चे बताएंगे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, प्रकाश का विवर्तन, प्रकाश का विवर्तन इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, समतल ग्रेटिंग की विभेदन क्षमता के लिए सूत्र है, समतल ग्रेटिंग की विभेदन क्षमता के लिए सूत्र है, तो कौन सा सूत्र है जल्दी से बताएंगे। इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? तो इसका ऑप्शन नंबर आ हमारा राइट आंसर रहेगा, lambda upon D lambda equal to N N equal to capital N small N, ठीक है, lambda upon D lambda equal to capital N small N, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर आ, ठीक है। तो अगला देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहने वाला है हमारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आपकी स्क्रीन पे दिया है, 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाली जोन प्लेट में 5000 एंगस्ट्रॉम तरंगदैर्ध्य के प्रकाश के लिए प्रथम जोन की त्रिज्या क्या होगी? प्रथम जोन की त्रिज्या क्या होगी? तो जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है। जल्दी से बताएंगे इसका राइट आंसर कौन सा रहने वाला है बच्चों। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर the, option number the इसका राइट आंसर रहेगा zero point zero three one six centimetre, ये हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर द, ठीक है। तो देखते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या रहने वाला है, ग्रेटिंग स्पेक्ट्रम में चौथे क्रम की कौन सी स्पेक्ट्रमी रेखा 5461 एंगस्ट्रॉम के तृतीय क्रम की रेखा से अतिव्यापित होगी? तो इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, जल्दी से बताएंगे, सभी बच्चे बताएंगे राइट आंसर क्या रहेगा इसका। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बा, चार चालीस हजार चार हजार छियानवे, ये इसका चार हजार छियानवे एंगस्ट्रॉम इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन, विवर्तन की घटना घटित होती है, विवर्तन की घटना घटित होती है, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों, इसका राइट आंसर क्या रहने वाला है बच्चों? तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहने वाला है क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर द, ठीक है। यांत्रिक तथा विद्युत चुंबकीय दोनों प्रकार की तरंगों में, यांत्रिक तथा विद्युत चुंबकीय दोनों प्रकार की तरंगों में ये हमारा राइट आंसर रहेगा, ठीक है। अगला देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एन लिस्टों वाले ग्रेटिंग से बने स्पेक्ट्रम में मुख्य उच्चिष्ट की तीव्रता अनुक्रमानुपाती होती है। तो इसमें राइट आंसर क्या रहेगा बच्चों, लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, इसमें राइट आंसर कौन सा रहने वाला है जल्दी से बताएंगे सभी बच्चे। तो देखेंगे इसका जो राइट आंसर रहेगा वो क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर सात, ठीक है, एन स्क्वायर के, एन स्क्वायर के ये हमारा राइट आंसर रहेगा, एन स्क्वायर के हमारा राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है बच्चों। तो बच्चों अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो बच्चों, अच्छी लगी हो तो कृपया करके लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। और अगर आप हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को पहली बार सुन रहे हैं बच्चों, तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और जो कि हमारे आने वाले वीडियोज एंड नोटिफिकेशन बच्चों है वो सबसे पहले आप तक पहुंचे, ठीक है। तो बच्चों इसकी पीडीएफ जो है वो हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप पीडीएफ को वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। पीडीएफ को डाउनलोड करके भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो हिंदी और इंग्लिश वाले दोनों स्टूडेंट पढ़े, पीडीएफ इंग्लिश में भी दी हुई है, ठीक है। तो लास्ट तक देखें, पूरी वेरी Important Question है, ठीक है। और बच्चों एक बात बता दें, जल्द ही हम बहुत जल्द ही एक ऐप लॉन्च करने वाले हैं, उसमें आपको सारी पीडीएफ मिलेंगी, ठीक है, सारी वीडियोस मिलेंगी, ठीक है। तो वहां से आप सभी पढ़ सकते हैं, वहां से ऑनलाइन क्लासेस भी चल सकती हैं, ठीक है। तो आप उस ऐप को Play store से डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, ठीक है। और Play store से आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं आपको, ठीक है। तो जय हिंद बच्चों, मिलते हैं एक शॉर्ट ब्रेक के बाद।